नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, भारत के साथ हुआ है सबसे बड़ा धोखा और उससे भी बड़ी बात यह है कि इस धोखे को ना तो भारत उगल रहा है, ना ही निगल रहा है। यह भारत के लिए एक गले की हड्डी बनकर बैठ गया है और भारत को इस धोखे से करीबन तीन हजार करोड़ का चूना लग चुका है। भारत के तीन हजार करोड़ सीधे सीधे पानी में डूब गए हैं और पैसे के साथ साथ भारतीय वैज्ञानिकों की कड़ी मेहनत, भारतीय इंजीनियरों का अथक परिश्रम सब बेकार चला गया है। और जो मैंने पैसा और मेहनत बताया है ना, ये तो सिर्फ लागत है। इस वीडियो में मैं जब आपको भारत इससे कितना प्रॉफिट कमा सकता था वो बताऊंगा, आपका दिमाग ही घूम जाएगा। तो चलिए बिना समय गंवाए इस वीडियो को शुरू कर लेते हैं और जान लेते हैं बहुत ही सरल भाषा में इस पूरे मामले को। तो दोस्तों, हुआ क्या कि सन 2000 में भारत की और ईरान के बीच एक डील हुई थी। डील ये कि ईरान के पास एक तटीय इलाका है जिसे कहा जाता है फरजाद बी ब्लॉक। कहा जाता था कि उस समय कि यहाँ पर काफ़ी भारी मात्रा में गैस पाई जाती है। हालांकि ईरान ने बहुत ढूंढी लेकिन उसे मिली नहीं। ऐसे में भारत ने कहा कि जी चलिए हम ढूंढते हैं। ईरान ने कहा कि ठीक है ढूंढ लो, आपको मिल गई तो हम क्या करेंगे, बाद में एक एग्रीमेंट कर लेंगे और इसे आधा आधा बांट लेंगे। ईरान ने सोचा कि यहाँ पर गैस वैस तो कुछ मिलनी नहीं, लेकिन भारत यहाँ पर एक्सप्लोरेशन करेगा तो कुछ खर्चा भी करेगा, हमारे जो कुछ तटीय इलाके हैं वो भी डेवलप हो जाएंगे। लेकिन ईरान ये जानकर हैरान हो गया कि भारतीय इंजीनियरों ने, भारतीय वैज्ञानिकों ने फरजाद बी इलाके में गैस फील्ड खोज निकाली और छोटी मोटी नहीं। बताया जाता है कि फरजाद बी में करीबन 23 ट्रिलियन क्यूबिक फीट गैस पाई गई थी। सोचिए, 23 ट्रिलियन क्यूबिक फीट। और इतना ही नहीं, जो यहाँ पर गैस का होल्ड था वो था करीबन 5000 बैरल पर बिलियन क्यूबिक फीट, यानी कि बहुत ही ज़्यादा बड़ी ये फील्ड थी। इससे भारत और ईरान दोनों मिलकर बिलियंस ऑफ बिलियन डॉलर कमाने वाले थे। लेकिन जब यहाँ पर गैस मिल गई, ईरान चौंक गया तो उसे आ गया लालच। उसने भारत के साथ कोई भी डील साइन नहीं करी। पिछले 20 सालों से ईरान भारत को ये कहता है कि जी हाँ अब करेंगे साइन, अब करेंगे साइन। लेकिन आज क्या हुआ है कि ईरान ने भारत को इस प्रोजेक्ट से ही बाहर निकाल दिया है। और इतना ही नहीं, अब इस फील्ड को उसने अपनी एक सरकारी कंपनी को दे दिया और उस सरकारी कंपनी ने इसे एक प्राइवेट फर्म को दे दिया। और बताया जाता है कि ये प्राइवेट फर्म में चीन की भी हिस्सेदारी कुछ है, यानी कि साफ-साफ है कि चीन के कहने पर ही ईरान ने इस काम को अंजाम दिया है। अब इससे भारत को घाटा कितना हुआ है? 400 मिलियन डॉलर, यानी करीबन 3000 करोड़ की तो लागत गई, भारतीय लोगों की मेहनत गई, और साथ ही जो भारत को बिलियंस ऑफ डॉलर का प्रॉफिट आने वाला था, फ्री की गैस मिलने वाली थी, वो भी गई। तो क्या भारत यहाँ पर कुछ ऐसा कर सकता है कि ईरान को सबक सिखाए या कम से कम अपने जो 400 मिलियन डॉलर यानी 3000 करोड़ हैं उन्हें वापस ले? तो देखिए, एक तरीका तो है जिससे कि भारत को 100-200 मिलियन मिल जाएँगे, लेकिन उसके लिए हमें इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ़ जस्टिस जाना पड़ेगा। लेकिन उससे दिक्कत यह है कि चलिए हमें 100, 200, 300, 400 मिलियन भी मिल गए, लेकिन हमारे जो संबंध है ईरान के साथ वो खराब हो सकते हैं। दूसरा रास्ता है कि भारत ईरान से तेल खरीदना बंद कर दे, लेकिन ये भी ईरान पर कोई फर्क नहीं डालेगा, क्योंकि ईरान 25 सालों के लिए चीन के साथ एक डील कर चुका है जिसमें वो चीन को सस्ता तेल देगा, तो उसके पास एक परमानेंट बायर पहले से ही है। तो आने वाले समय में अमेरिकी सैंक्शन हट जाएँगे तो उसके पास तो और ज़्यादा ग्राहक आ जाएँगे। तो अब भारत क्या कर सकता है? मैं कहूँगा कुछ नहीं। भारत इस मामले में अब कुछ नहीं कर सकता। भारत ने ही यहाँ पर अगर पहले ईरान पर दबाव डाला होता और एक डील साइन करवा ली होती, ईरान को कुछ लालच भी दे दिया होता, तो शायद काम बन सकता था। लेकिन आज की तारीख में मामला पूरी तरीके से भारत के हाथों से निकल चुका है। इसके अलावा भारत का एक और दांव फेल होता दिख रहा है। दरअसल भारत ने चीन को रोकने के लिए हाल ही में फलस्तीन को सपोर्ट किया था, क्योंकि चीन इन अरब देशों का लीडर बनने के लिए फिलिस्तीन के मुद्दे पर इसराइल के पूरी तरीके से खिलाफ था, तो भारत उसे काउंटर करने के लिए फिलिस्तीन को सपोर्ट कर रहा था, क्योंकि भारत ये नहीं चाहता था कि अरब देश ये माने कि सिर्फ चीन हमारे साथ है, बाकी सब दुनिया हमारे खिलाफ है। लेकिन भारत का ये दाव भी फेल होता दिख रहा है, क्योंकि खासकर कि ईरान की मैं बात करूं, जो अरब देशों में एक इंपॉर्टेंट कंट्री है, वो आज की तारीख में काफ़ी हद तक प्रो चाइना हो चुका है। ऐसे में भारत को कुछ यहाँ पर इमरजेंसी स्टेप लेने होंगे, चीन को इस क्षेत्र से दूर रखना ही होगा। हालांकि आपका क्या इस पर व्यू पॉइंट है कमेंट करके जरूर बताएगा। साथ ही वीडियो को शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलेगा। Thank you for watching video.